विजय सेतुपती जो साउथ इंडस्ट्री का इतना बड़ा स्टार है जिसे आल्मॉस्ट आप सभी लोग जानते होंगे लेकिन क्या आपको पता है विजय सेतुपती को यहां तक पहुंजने के लिए कितना स्ट्रगल करना पड़ा सायद आप में से किसी को भी ना पता हो तो चलिए जानते हैं विजय सेतुपती की चीरो से हीरो बनने तक की चरनी को वीडियो एंड तक जरूर देखना क्योंकि सब कुछ सिधा सिधा बताऊंगा बिल्कुल बहुर नहीं करूंगा सिर्फ दो मिनट के वीडियो है चलिए सिधा पॉइंट पे आते हैं 16 साल की उमर में विजय सेतुपती अपना पहला ओडिशन देता है लेकिन अफसोस उनका पहला ओडिशन ही रिजेक्ट हो जाता है उन्हें खुद भी अपने इस पहले ओडिशन से इतनी उम्मीदे नहीं थी परिवार को चलाने के लिए यह बीकॉम की पढ़ाई के साथ साथ सेल्समेन की न जारा नहीं हो रहा था इसलिए विजय सेतुपती इंडिया चोड़कर तुबही चला जाता है अकांटेंट की जोब करने के लिए यहां आकर अच्छी तरह से सेटल भी हो जाता है और अच्छा का साथ पेशा भी कमाने लगता है लेकिन यहां पे विजय सेतुपती की लाइ की जोब का इसलिए वह एक तेटर गुरुप के साथ बतोर अकांटेंट जुड़ गए और यहीं से अपनी एक्टिंग की जर्निश शुरू करता है यहीं उन्हें चोटे मोटे रोल भी मिलने लगे थे लेकिन उन्हें यहां तक सिमित नहीं रहना था उन्हें बहुत आगे आना था उन्होंने अपनी पहली मूवी बनाई उन्हें 2010 में अपनी पहली फिलिप के लिए ही तीन नेशनल आवर्ड मिल गए थे इसके बाद कभी सैतुपती ने पीछे मुड़ कर नहीं देखा जिसकी वजह से आज सैतुपती साउथ इंडिस्टरी में ही नहीं बल्कि पर बैसक काफी लंबा रहा इनकी स्टोरी और उस व्यक्ति को सुननी चाहिए जो अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहता है तो सेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के लिए तब तक मिलते हैं आपसे अगली वीडियो